हेलो मेंबर्स, अब देखो हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे मार्केट कल कैसा रहने वाला है। बहुत सारे स्टॉक में न्यूज है, वो वन बाय वन डिस्कस करेंगे एंड आप लोगों की क्वेरीज, ठीक है, डेफिनेटली क्वेरी कवर करूंगा। लेकिन देखो एक आज दो वीडियो रखे हैं हर बार की तरह, जाके जरूर चेकआउट कीजिएगा। आज मार्केट में काफी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग थी, पीएसयू स्टॉक फॉल करते हुए दिखाई दिए ज्यादातर सभी पीएसयू स्टॉक्स, जाके चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पे मैंने आपको क्या अपडेट करने की कोशिश की है। Kotak Mahindra bank, Titan, Godrej properties की, केपीआई ग्रीन, बहुत सारे स्टॉक मोमेंटम की है, कौन सा स्टॉक रडार पे रखना चाहिए और ये सभी मोमेंटम क्यों किए, आपको आंसर देने की कोशिश की, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मुद्दे पे आते हैं, शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो रखेंगे, लंबा ट्राई नहीं करेंगे लंबा खींचने की, ठीक है, तो ध्यान से सुनेगा। मार्केट अनुमान किया जा रहा था कि आज गैप अप ओपन हो सकते हैं क्योंकि फ्राइडे को डाउ जोन्स पॉजिटिव थे, जॉब्स कट के जो डेटा आ रहे थे वो काफी तक पॉजिटिव थे, ठीक है। अब मार्केट हमारा हुआ ऊपर थोड़ा सा एंड बाद में गिर गया। उसका रीजन क्या है कि यहाँ पे इलेक्शंस की वजह से वॉलेटिलिटी काफी आती हुई दिखाई दी है। और यहाँ पे एक सर ने कमेंट भी किया था कि यहाँ पे हर्ष गोयनका ने यहाँ पे कमेंट किया था जिसकी वजह से मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दी। और I am sure ये सभी लोगों ने स्टेटमेंट्स पढ़ ली होंगे, मैं ये समझता हूं, ठीक है। अगर नहीं पढ़े ये सर के कमेंट पढ़ लीजिएगा, आप समझ जाओगे, ठीक है। अब मुद्दा ये आता है कि सर ये कमेंट की वजह से गिरा है या फिर आरबीआई की न्यूज की वजह से गिरा है या फिर कोई और न्यूज है, ठीक है। तो देखो मैं आपको सिंपल बात बताना चाहूंगा, ये आरबीआई की न्यूज या फिर हर्ष गोयनका सर की न्यूज आई वो अभी आई है, ठीक है, अभी आई है। मार्केट जब भी अभी हाई मार रहा है तब गिरता ही है एवरी टाइम, बात समझ रहे हो। तो ये न्यूज आप पकड़ के मत चलोगे भाई यहाँ पे ये न्यूज है इसकी वजह से गिरा है। शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट इलेक्शंस की वजह से वॉलेटाइल हो रहा है, नीचे जाता है वापस ऊपर जाता है, वापस नीचे जाता है वापस ऊपर जाता है। ये इलेक्शंस की वजह से आपको वॉलेटाइल दिखाई दे रहे हैं। हालांकि ज्यादा क्यों नहीं गिर रहे, क्योंकि इलेक्शंस पे मार्केट टॉप पे रहने चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि भाई भाजपा वापस यहाँ पे आपको बोलते हैं ना मेजोरिटी में आती हुई दिखाई दी इसकी वजह से मार्केट गिरा, ठीक है। तो मार्केट को पकड़ के टॉप पे रखने की कोशिश की जा रही है अभी के लिए, बात समझ रहे हो। तो शॉर्ट एंड सिंपल में मार्केट एक रेंज में है और देखो आप, आप हेजिंग करो तो भी लॉस होगा, अगर आप बाइंग साइड पे करो तो भी लॉस होगा आप लोगों को, ठीक है। आप निफ्टी में ब्रेकडाउन ब्रेकआउट करोगे तो भी लॉस होगा। तो आप ट्राई करो कि मार्केट में जब भी इलेक्शंस खत्म हो जाए उसके बाद ट्राई करो ट्रेंडिंग का, ठीक है। अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में बाइंग सेलिंग करते हैं तो आप फोकस करो स्टॉक्स पे, बात समझ में आ रही है। चलिए तो अगर बात करें जाए एफआई की सेलिंग है 2000 करोड़ की, मार्केट में कंटिन्यूअसली प्रॉफिट बुकिंग। अगर कोई मुझे पूछे कि सर निफ्टी का कल का मार्केट रेंज क्या रहेगा, तो मैं बोलूंगा रेंज बाउंड ही रहेगा, कोई ज्यादा मुझे मोमेंटम नहीं लगती। मैं आपको सिर्फ एक सिंपल बात बोलूंगा, फ्राइडे का जो लो एंड फ्राइडे का हाई अगर ब्रेक हो ना तो आप ट्राई करना चाहते कर सकते हैं वन साइड मूव, ठीक है। बाकी तो मुझे लगता है रेंज बाउंड ही रहेगा। और रेंज क्या होगी, फ्राइडे की रेंज जो है वो रेंज रहेगी आपको आने वाले एक दो दिन के लिए, क्लियर? चलिए सीडीएसएल, अब देखो सीडीएसएल के रिजल्ट काफी तगड़े थे। अभी एक न्यूज आ रही है, या तो बोल सकते हैं न्यूज इंसर्ट की गई है कि सीडीएसएल ने यहाँ पे अब तक के रिकॉर्ड अकाउंट ओपन किए Q4 quarter के अंदर, ठीक है। अब देखो ये न्यूज जनरली यहाँ पे आप बोल सकते हैं फर्स्ट डेट को आ जाती है, क्योंकि जैसे कि बोलते हैं ना कि टू व्हीलर की गाड़ियों के सेल्स नंबर आते हैं, फोर व्हीलर के नंबर आते हैं, वो पहली और दूसरी तारीख को आते हैं, और ये जो नंबर आ रही है रिजल्ट के नेक्स्ट डे को आ रही है, ठीक है, मोमेंटम खत्म होने के बाद आ रही है। तो भाई ऑब्वियसली बोल सकते हैं कि न्यूज इंसर्ट की गई है। तो मैंने आपको बताया था कि ये stock definitely gap up open होगा, I am sure याद होगा किसी को, एसएमएफ से बेटर आंसर कोई नहीं आपको दे सकता, ठीक है। आपको क्लियर बोला गैप अप ओपन होगा, लेकिन कूदिएगा मत, ये वन वर्ड आंसर किया था आपको, याद है आप लोगों को, ठीक है। अगर याद है कमेंट में मेंशन कीजिएगा। देखो मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि मैं भी गलत होता हूं डेफिनेटली, लेकिन ज्यादातर मैं सही होता हूं, आपको सपोर्ट करने की कोशिश करता हूं। अब देखो मैं डायरेक्ट पॉइंट पे आ जाता हूं। स्टॉक में वॉलेटिलिटी है, आपको अगर कोई फ्रेश एंट्री करने की सोच रहा है तो कल भी शायद गैप अप ओपन हो सकता है, लेकिन कूदिएगा मत। स्टॉक में कल की मूव इंपॉर्टेंट रह सकती है, कल की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट रह सकती है। तो जिनके पास है, अगर आपको ट्रेल करना है ट्रेल कर सकते हैं डेफिनेटली, लेकिन अगर कोई बोले फ्रेश बाय तो मैं आपको बोलूंगा भाई थोड़ा सा ध्यान से दिखेगा, वेट एंड वॉच कीजिएगा। स्टॉक एक टॉप पे रेजिस्टेंस बना रहा है, बीएसई का स्टॉक टॉप से लेवल से गिरता हुआ दिखाई दिया, तो हो सकता है इसको भी लेके डूबे, ठीक है, सीडीएसएल का स्टॉक। तो अभी के लिए वेट एंड वॉच करना, कुछ भी जल्दबाजी मत करना, सीडीएसएल के अंदर वरना फंस सकते हैं, ठीक है। मार्केट में न्यूज इंसर्ट हो रही है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, ठीक है। थोड़ा कॉशियस रहने की कोशिश करना, सीडीएसएल अभी के लिए अवॉइड कैटेगरी में रखेगा। चलिए एचपीसीएल का स्टॉक, अब देखो ये बोनस अनाउंस करा है, न्यूज पॉजिटिव है, स्टॉक आठ साल के बाद बोनस अनाउंस करा है, पॉजिटिव बात है। आ, मैं आपको एचपीसीएल कवर करना चाहूंगा। देखो एक, एक लास्ट क्वेरी मैं बताना चाहूंगा सीडीएसएल के अंदर। कोई मुझे पूछ रहा था कि सर आपने तो यहाँ पे पॉजिटिव बोला था, अभी आप बोल रहे हो कि थोड़ा वेट एंड वॉच कीजिए, क्यों? देखो सिनारियो चेंज हो जाते हैं, ठीक है। स्टॉक ने काफी अच्छे मोमेंटम दे चुका है, तो प्रॉफिट बुकिंग भी अगर पॉसिबल है तो बनती है। अब रिजल्ट आ रहे हैं, रिजल्ट के बाद बीएसई का स्टॉक गिरा है मार्केट में न्यूज की वजह से, क्लियर। तो आपको थोड़ा वेट एंड वॉच कर सकते हैं जिनको फ्रेश बाइंग करना है। यहां पे फ्रेश बाइंग बन सकती थी जब मोमेंटम किया, यहां पे अभी नहीं बन सकती। अब थोड़ा वेट एंड वॉच करोगे तो बेनिफिटेड होगा, क्योंकि रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो खराब हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है, इसकी वजह से बोल रहा था वेट एंड वॉच। तो हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पे हिंदुस्तान पेट्रोलियम के अंदर, देखो बोनस अनाउंस करा है, स्टॉक में क्या फ्रेश एंट्री बनती है कि नहीं है। देखो मैं आपको बोलूंगा इसमें भी वेट एंड वॉच, क्यों? क्योंकि अब ये स्टॉक टॉप पे रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है, ठीक है। तो स्टॉक जब तक ये 600 का लेवल ना तोड़े तब तक कुछ मत करना, ओके। स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग मुझे लगता है आ सकती है, थोड़ा वॉलेटिलिटी बढ़ रही है स्टॉक में, जो मोमेंटम थी वो आ चुकी है। अब यहां से मुझे लगता है थोड़ा रिस्क बन जाता है, तो कुछ भी करो लेकिन रिस्क मत लेना, स्टॉक में काफी रिस्की हो सकता है आपके लिए। हालांकि कोई पूछे सर कल ये ऊपर जा सकते हैं, तो चांसेस तो है, लेकिन कह नहीं सकता सस्टेन करेगा कि नहीं।
गुजरात गैस का स्टॉक, अब देखो result on a serious note मुझे तो थोड़े पॉजिटिव लगे। ओके, तो मैं आपको बोलूंगा गुजरात गैस, अब ये मेरे लिए कंफ्यूजिंग है। आ, मैं पॉजिटिव तो हूं लेकिन ज्यादा पॉजिटिव भी नहीं हूं, ठीक है। तो अगर कोई मुझे पूछे कि सर इसमें क्या बड़ी गिरावट हो सकती है, तो मैं ना बोलूंगा ऑन अ सीरियस नोट। लेकिन अगर मैं पॉजिटिव हुआ तो मैं इसमें कोई सरप्राइज नहीं होऊंगा। क्लियर क्यों? देखो उसका रीजन है, मैंने इसके रिजल्ट देखे गुजरात गैस के, ईयर टू ईयर ग्रोथ वैसे है, क्वार्टर टू क्वार्टर भी ग्रोथ है, ठीक है, लेकिन मैंने फाइनली अगर मैं पूरा साल कंसीडर करने जाऊं तो growth year to year basis पे नहीं है। पूरा साल यानी कि मतलब चारों चार क्वार्टर का मिक्स सम आ जाता है ना टोटल, वैसा यहाँ पे ग्रोथ नहीं है। तो अगर कोई वन वर्ड में पूछे कि सर यहाँ पे गुजरात गैस में क्या हो सकता है, तो मैं इसमें मंडे को मतलब कल इसकी मोमेंटम में चेकआउट करूंगा कैसी हो सकती है। मेरे हिसाब से पॉजिटिव होनी चाहिए, लेकिन अगर ये पॉजिटिव नहीं हुई तो अवॉइड कर लेंगे। एंड अगर ये स्टॉक 600 के ऊपर जाता है तो स्टॉक 700 जा सकता है। लेकिन हाँ एक बात याद रखिएगा, आई आईजीएल फिर गुजरात गैस का स्टॉक हो जाता है और एमजीएल का स्टॉक हो जाता है, ये काफी तगड़े वॉलेटाइल है, ठीक है। बहुत रेयर वॉलेटाइल स्टॉक में ये तीन के नाम आ जाते हैं, तो कोई ट्रेडिंग या स्विंग ट्रेड करने की कोशिश मत करना, बात समझ में काफी वॉलेटाइल हो सकते हैं। तो ऑन अ सीरियस नोट रिजल्ट मुझे पॉजिटिव लगे। ओके, देखो सीलन एक्सप्लोर के रिजल्ट बहुत बहुत तगड़े हैं। ये स्टॉक सिर्फ 28 के पी पे ट्रेड कर रहा है। ये स्टॉक मैं आ, बहुत टाइम पहले मैं स्टॉक को रडार पे रख रहा था जब ये स्टॉक सिर्फ 100 के आसपास था। सीलन एक्सप्लोरेशन का स्टॉक आज ये 600 पे ट्रेड करा है, रिजल्ट काफी तगड़े आ रहे हैं। एंड uh, देखो यहाँ पे स्टॉक बताना चाहूंगा, देखो ये स्टॉक का मंथली अगर चार्ट अगर कंसीडर करने जाए तो स्टॉक अराउंड यहाँ पे देखो ये दिखाई दे रहा है 2016, ये स्टॉक मुझे 2016 से फोकस में था मेरे, क्लियर। तो स्टॉक 157 से आप देखोगे 600 तक जाता हुआ दिखाई दिया, लेकिन टॉप पे रेजिस्टेंस है मल्टी ईयर का, आप देख सकते हैं यहाँ पे मल्टी ईयर रेजिस्टेंस है। तो रिजल्ट पॉजिटिव है, वेट एंड वॉच कीजिएगा। अगर स्टॉक में कोई तगड़ी मोमेंटम आती है तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी कोई मोमेंटम मुझे नहीं दिखाई दे रही, ठीक है। और हाँ, ये स्टॉक काफी वॉलेटाइल है, तगड़ा वॉलेटाइल है, आपको फंसा सकता है लॉन्ग टर्म के अंदर, यानी कि 6-7 साल तक इतना वॉलेटाइल स्टॉक है, तो हो सके तो अवॉइड भी कर सकते हैं। ओके, कार ट्रेड का स्टॉक, अब देखो रिजल्ट बहुत तगड़े हैं कार ट्रेड के, 14% जंप आता हुआ दिखाई दिया है, प्रॉफिट भी 43% ईयर टू ईयर जंप होता हुआ दिखाई दिया है। ऑन अ सीरियस नोट मैंने कार ट्रेड का रिजल्ट दिखा है, ठीक है, रिजल्ट तो मुझे पसंद आया था, लेकिन मुझे काफी व्यूअर्स ने पूछा था, हमारी जो इन्वेस्टर्स कम्युनिटी होती है, क्लियर, यहाँ पे डिस्कशन में, तो मुझे काफी लोगों ने पूछा था कि सर यहाँ पे कार ट्रेड में क्या करना चाहिए, क्या फ्रेश एंट्री करे, तो मैं आपको बोला भाई अभी के लिए फ्रेश एंट्री बिल्कुल भी नहीं बनती। पहले तो स्टॉक की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, हमेशा याद रखो अच्छे रिजल्ट भले आते हैं, इवन आते हैं, लेकिन स्टॉक की क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है। अगर क्लोजिंग पॉजिटिव आती है तो स्टॉक ओके, वरना स्टॉक नॉट ओके।
ठीक है, तो मेरे लिए स्टॉक की रिजल्ट की क्लोजिंग मैं एवरेज बोलूंगा, लेकिन मुझे लगता है बहुत जल्द ये स्टॉक और ऊपर जा सकता है। ठीक है, लेकिन इसकी मोमेंटम शायद टाइम लेगी स्टार्ट होने में। तो आप क्या करें, आप एक चीज कर सकते हैं कि जब तक 900 का लेवल ब्रेक नहीं हो जाता तब तक वेट कर सकते हैं। स्टॉक कोई खराब नहीं है, कोई इश्यूज नहीं है, मुझे लगता है आने वाले टाइम में ग्रो कर सकता है कंपनी। लेकिन अगर कोई बोले कि मैं सर मैं फंस चुका हूं, मेरा व्यू मैंने यहां पे लिया था, अब मैं फंस गया, तो फिर ये स्टॉक रिस्की आपके लिए है। ठीक है, लेकिन आप पूछे कि सर मैं दो साल तीन साल होल्ड कर सकता हूं, तो मुझे लगता है ये स्टॉक वापस चौदह सौ पे आ सकता है। ओके, उसका रीजन यहाँ पे है, देखो यहाँ पे अगर मैं इसका रिजल्ट कंसीडर करने जाऊँ तो आपको रिजल्ट आराम से समझ में आ जाएगा। ठीक है, कार ट्रेड का स्टॉक सी 64 की पी पे बंदा ट्रेड करे, पहले इसकी पी थी नहीं, कंपनी लॉस मेकिंग थी। तो आप देखोगे कंपनी काफी अच्छा पी मेंशन किया है। देखो इनका operating profit year to year basis पे काफी तगड़ा ग्रो करता हुआ दिखाई दिया और अब तक का सबसे highest ever operating profit company में दिखाई दे रहा है। तो मुझे लगता है ये कंपनी ग्रो करी है। आप देखोगे इनका सेल्स भी काफी तगड़ा ग्रो करा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट कैंडिडेट बन सकता है ये कार ट्रेड का स्टॉक। लेकिन आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, अगर पेशेंस नहीं है तो मुझे नहीं लगता ये स्टॉक अच्छा रिटर्न दे पाएगा। समझ में बात है? तो और शॉर्ट एंड सिंपल में बंदा और ऊपर जा सकता है, अगला इंडिया मार्ट बन सकता है, लेकिन थोड़ा वॉलेटाइल है as compare to India mart और नौकरी का stock. Clear? On a serious note, stock के रिजल्ट पॉजिटिव मुझे लगता है थोड़े टाइम में जा सकता है। ठीक है, दो दिन का व्यू मत देखिएगा, लेकिन शॉर्ट एक दो या चार महीने में जा सकते हैं ऊपर। चलिए अब देखो आखिरी दो आ जाते हैं, फटाफट कंप्लीट करना चाहूंगा। शंकर शर्मा ने स्टॉक को बाई किया है बिग ब्लॉक कंस्ट्रक्शन को। अब देखो ये शंकर शर्मा वही है जिन्होंने बाई किया था, मैंने आपको बताया था। आ, कौन सा स्टॉक था? श्रीराम पिस्टन, हजार रुपये बाय थे, आज ये स्टॉक दो हजार पे ट्रेड करे श्रीराम पिस्टन का स्टॉक। ये जो आपको दिखाई दे रहा है शंकर शर्मा, इसने बिग ब्लॉक कंस्ट्रक्शन को बाई किया है। मैं स्टॉक के अभी मैंने यहाँ पे दिखा था, सी यहाँ पे आप देखो स्टॉक छह परसेंट ऊपर है आज। एंड मैं सीरियस नोट पे बोलूंगा आप वेट एंड वॉच कीजिएगा। स्टॉक में बड़े प्लेयर्स एंट्री की है, पॉजिटिव है, लेकिन रिजल्ट कल है। ठीक है, स्टॉक ऑलरेडी काफी ओवर वैल्यूड है। जहां तक आप देखोगे स्टॉक की पी मैंने देखी है सिक्सटी एट के आसपास की है। आ, यहाँ पे जस्ट अ सेकेंड देखो ये वाला स्टॉक सिक्सटी एट के पी पे ट्रेड करता है, तो थोड़ा मुझे ओवर वैल्यू लगता है, आपको वेट एंड वॉच करना चाहिए। इसकी क्लोजिंग शॉर्ट टर्म में कैसी आएगी उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन हाँ आप इसको प्रायोरिटी हाई रख सकते हैं। ठीक है, रिजल्ट के बाद हम लोग प्रॉपर डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर रिजल्ट खराब आते हैं या अच्छे आ जाते हैं, आप कूदिएगा मत, पहले क्लोजिंग देखिएगा उसके बाद कूदना है स्टॉक में। ठीक है, वरना फंस सकते हैं। चलिए रूट मोबाइल, देखो रूट मोबाइल के result on a serious note मुझे पसंद नहीं आए हैं। ठीक है, लेकिन स्टॉक काफी I think नीचे पीटा हुआ स्टॉक है, अंडर वैल्यूड स्टॉक है, तो इसमें कोई ज्यादा मोमेंटम नहीं आएगी। ठीक है, लेकिन अगर किसी का लॉन्ग टर्म का व्यू है तो बेस्ट स्टॉक है। तो शॉर्ट एंड सिंपल में कोई ज्यादा फॉल आने की मुझे उम्मीद नहीं है, लेकिन एक रेंज में रह सकता है स्टॉक। चलिए तो फटाफट बात करते हैं अभी आप लोगों की क्वेरीज पे।
ओके, अब देखो एक सर ने पूछा था सर मैंने सेल बाई किया है चार हजार क्वांटिटी है 165 की प्राइस पे, मैं क्या कर सकता हूँ? देखो ऑन अ सीरियस नोट मैंने आपको पहले ही वार्न किया था कि स्टील काफी वॉलेटाइल स्टॉक है, आपको स्टील सेक्टर में कॉशियस रहना है। हालाँकि आपने बाइंग बहुत रिसेंट लेवल पे की है और मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ, कभी भी शायद आ सकती है, कंफर्म नहीं बोल सकता लेकिन आ सकती है, ऐसी उम्मीद है। तो देखो अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो कोई इशूज है नहीं, ठीक है, आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं या फिर एवरेज कर सकते हैं तो कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म का व्यू है तो आपको कॉशियस रहना चाहिए, अभी एंट्री नहीं करनी चाहिए, और अगर कॉस्ट पे आते हैं तो एग्जिट करने का सोचना चाहिए। बाकी मुझे लगता है पैटर्न तो अभी भी पॉजिटिव है, आप ऐसा हो तो एक फाइनल स्टॉप लॉस रख सकते हैं 140 का, अगर ये टूटा तो स्टॉक को टाटा बाय बाय। अगर आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं, अगर नहीं रख सकते तो स्टॉक का सपोर्ट 80 है, 80 पे आए तो एवरेज करने का सोचिएगा, ठीक है। दोनों में से एक चीज कर सकते हैं आप। बाकी मोमेंटम तो ठीक ठाक पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन कॉशियस रहना, स्टॉक वॉलेटाइल है। चलिए एमआरपीएल सर पूरा गिर गया, अब क्या कर सकते हैं? स्टॉक में पहले दो बारह दिन पहले वीडियो बनाया था, चांसेस था कि ऊपर जा सकता है, लेकिन रिजल्ट, रिजल्ट के बाद जितने भी पीएसयू स्टॉक्स थे उसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई। इसमें क्या हो सकता है? ओके, अब देखो ध्यान से सुनेगा, स्टॉक डे लो पे क्लोजिंग हुआ है, स्टॉक में वीकनेस आई है, लेकिन एक चीज आप कर सकते हैं, मान लो फंस गए जस्ट एग्जांपल, तो स्टॉक में वापस ये लेवल के आसपास आए तो यहाँ पे एक एवरेज अच्छा खासा बन सकता है, ठीक है, यानी कि 160 टू 180। अभी के लिए ऐसा लग रहा है कि स्टॉक में जो पीएसयू में प्रॉफिट बुकिंग आई है पीएसयू की वजह से मार्केट में जो फॉल आया है, ठीक है, जो गवर्नमेंट की न्यूज आई थी ना आरबीआई की, तो उसमें सभी पीएसयू स्टॉक्स कनेक्टेड थे, पता नहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आ गई। तो मेरे लिए तो रिजल्ट पॉजिटिव ही थे। अब स्टॉक ये गिर गया है तो स्टॉक मुझे लगता है 200 के आसपास जा सकता है और शायद 180 जाए, तो एक बार 160 180 के बीच में है तो इसको रडार पे रखिएगा। बाकी स्टॉक पॉज पैनिक मत कीजिए। और हाँ, अगर आप पूछे कि सर और नीचे जा सकते हैं तो हाँ, उम्मीद आ चुकी है क्योंकि स्टॉक ने डे लो के पास क्लोजिंग दी है, ठीक है, तो थोड़ा वीक हुआ है, लेकिन अगर मान लो कि सर पूछे लॉन्ग टर्म कैसा है तो कोई इशू तो है नहीं लॉन्ग टर्म में, ठीक है। एक एनएचपीसी में कवर करना चाहूंगा फटाफट क्योंकि वीडियो लंबा हो चुका है। तो देखो एनएचपीसी अगर पूछे किसी के पास है तो मैं आपको बोलूंगा कि स्टॉक में ट्रेल करते चलो। आज का लो 97 और यहां से अगर मोमेंटम रही तो शायद 110 टच करे, लेकिन फ्रेश एंट्री रिस्की बनती है, ठीक है, फ्रेश रिस्क बनता है, थोड़ा कॉशियस रहेगा एनएचपीसी के अंदर। शक्ति पंप्स, देखो मैंने आपको एनएचपीसी तो कवर कर दिया, शक्ति पंप सर चार दिन से सर्किट मारा है क्यों? भाई आपने मेरा वीडियो नहीं दिखा होगा, रिजल्ट आया था, रिजल्ट के बाद मैंने आपको बिग बुल में बताया था और स्टॉक सर्किट टू सर्किट जा रहा था, फिर बीच में सर्किट ब्रेक हुई, आज भी स्टॉक वापस सर्किट में जा चुका है, ठीक है। अब ये और कितना ऊपर जाएगा कहना मुश्किल है, लेकिन मैंने आपको लेवल्स बताए थे बीच में कुछ पच्चीस सौ, छब्बीस सौ से तीन हजार, ठीक है, लेकिन शायद प्रॉफिट बुकिंग बीच में एक बार आ सकती है ऐसा लग रहा है क्योंकि वर्टिकल जा रहा है, ठीक है, तो केयरफुल लेना बस। बाकी तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म के लिए कोई इश्यूज है नहीं, स्टॉक पता नहीं सर्किट टू सर्किट कितने टाइम जाएगा, लेकिन हाँ मोमेंटम तो है रिजल्ट की वजह से, ये बात ध्यान में रखिएगा। ओके, तो NIACL अब देखो इंश्योरेंस स्टॉक्स गोज डाउन और एनआईसीएल के बारे में मुझे किसी ने पूछा था कि उसमें क्या हो सकता है, तो एक बार देख लेते हैं एनआईसीएल। सी एनआईसीएल देखो on a serious note NICL वापस साइडवेज जा चुका है, स्टॉक पॉजिटिव है लेकिन साइडवेज जा चुका है, मुझे लगता है वापस एक बार मोमेंटम करेगा, लेकिन वेट एंड वॉच ही किया जा सकता है, ठीक है। I think ऐसा लग रहा है कि ये ब्रेकआउट होने वाला था रिजल्ट से पहले, लेकिन वापस नीचे गिर गया, तो रिजल्ट के आसपास शायद कुछ मोमेंटम आए, ठीक है। तो आपके लेवल्स जल्दी आ सकते हैं, लेकिन थोड़ा शॉर्ट टर्म के लिए इसकी मोमेंटम ब्रेकडाउन हो चुकी है टेम्पररी बेसिस पे। On a serious note panic मत कीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे कौन सा स्टॉक है, देखो ये एक स्टॉक की रिजल्ट मुझे क्वेरी बहुत सारी आती हुई दिखाई दी है कि सर इसमें क्या करना चाहिए। तो देखो रिजल्ट के बाद स्टॉक तगड़ा मोमेंटम किया है। अब मैं बोलूंगा वॉलेटाइल स्टॉक है, लेकिन हाँ किसी के पास है तो ट्रेलिंग करके चलेगा, चांसेस तो है कि 150, 150, 160 तक जा सकता है ये स्टॉक, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा वॉलेटाइल स्टॉक है, क्लियर। तो पॉजिटिव स्टॉक मेरे लिए, लॉन्ग टर्म के लिए भी कोई इश्यूज है नहीं, लेकिन शॉर्ट टर्म का व्यू है तो थोड़ा कॉशियस रहना स्टॉक के अंदर। एंड चेन्नई पेट्रो, जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किया था, देखो बॉस क्वेरी पढ़ लेना। एंड चेन्नई पेट्रो की बात करने जाए, सी चेन्नई पेट्रो यहाँ पे है, सेम देखो मोमेंटम इसमें भी थी, आप जैसे कि सभी जानते हैं पीएसयू स्टॉक है ये सभी, तो टेम्पररी प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दी। अब ये स्टॉक कितना और नीचे जा सकते हैं, तो 900 से 800 अगर आए, ठीक है 800 आए तो इसको जरूर रडार पे रखेगा, एवरेज भी पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। एज अ डिस्क्लेमर मेरे पास कुछ क्वांटिटी पड़ी है चेन्नई पेट्रो के अंदर, मैं सोचूंगा अगर नीचे और मिले तो एवरेज करूंगा, लेकिन लेवल पे 30% बोलता हूं मैं, थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट नीचे मिले तो एवरेज पॉसिबल, ऐसा टाइप का। तो अभी के लिए वेट एंड वॉच कर सकते हैं, स्टॉक में इश्यूज तो है नहीं, लेकिन मार्केट की कंडीशंस की वजह से प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं ये सभी लोग, क्लियर। तो होप आज का वीडियो पसंद आएगा, समझ में आपको कोई डाउट रहता है कमेंट कीजिएगा, टेलीग्राम में नहीं ये जाके जुड़ेगा और इन्वेस्टर्स कम्युनिटी को ज्वाइन करना चाहते हैं हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।